गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हमने अपने पिछले वीडियो में India, India size and location, and location का पार्ट वन, का पार्ट वन वीडियो अपलोड किया था। दोस्तों, आज हम उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए दूसरा वीडियो इसी का बना रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर हम लोगों ने पिछले वीडियो में बहुत सारे इंफॉर्मेशन देखे थे, अब हम उससे आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, सबसे पहला है कि भारत का क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग विश्व में सातवां स्थान है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। जो अन्य बड़े देश हैं उसमें आपका नंबर वन हुआ रूस, दूसरा कनाडा, तीसरा यूएसए, चौथा चीन, पांचवा ब्राजील, छठा आपका छठा हुआ ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, सातवां भारत। दोस्तों, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से विश्व के बड़े देशों में नंबर वन रूस, number two Canada, number three USA, number four चीन, number fifth Brazil, sixth Australia, number seven Bharat और नंबर एट जो है आपका अर्जेंटीना, अर्जेंटीना नंबर एट है। तो दोस्तों, यह पीसीएस के प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंस क्वेश्चन है। कभी-कभी असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में इसे सजाने के लिए देता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम लोग ने विश्व के बड़े देशों को देखे। अगर हम सबसे छोटा देश क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग देखते हैं तो विश्व में सबसे छोटा देश वेटिकन, वेटिकन सिटी है, वेटिकन सिटी है जो आपका यूरोप महादेश में इटली के अंतर्गत है। इसका कुल क्षेत्रफल 0.54 स्क्वायर किलोमीटर है, 0.54 स्क्वायर किलोमीटर है। तो इस प्रकार क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से विश्व का सबसे बड़ा देश रूस और सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी। दोस्तों, यहीं पर हम एशिया के अकॉर्डिंग भी देखते हैं तो एशिया में क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा देश चीन है चीन सबसे बड़ा देश है और मालदीव मालदीव सबसे छोटा देश है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से। दोस्तों, मालदीव प्रवाल भित्ति से प्रवाल भित्ति से प्रवाल भित्ति या कोरल रीफ से बना हुआ है और मालदीव की राजधानी माले है। दोस्तों, ये तो आपका क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग हुआ। अगर जनसंख्या के अकॉर्डिंग हम लोग देखें तो जनसंख्या के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा देश नंबर वन पे चीन, number two Bharat, number three USA और नंबर फोर इंडोनेशिया इंडोनेशिया। तो इस तरह से ये आपका जनसंख्या के अकॉर्डिंग विश्व के बड़े देश हुए चीन, भारत, यूएसए, इंडोनेशिया। दोस्तों, अब हम लोग भारत का मानक समय पर चर्चा करते हैं। तो भारत का मानक समय स्टैंडर्ड टाइम इलाहाबाद के पास या प्रयागराज के पास मिर्जापुर से मिर्जापुर से निर्धारित किया जाता है। कहाँ से? तो मिर्जापुर से निर्धारित किया जाता है भारत का मानक समय। और भारत का मानक समय ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पाँच घंटा अधिक होता है। दोस्तों, यह जो मानक समय निर्धारित किया जाता है वह साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर पूर्वी देशांतर रेखा से निर्धारित किया जाता है। और यह जो रेखा है भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। ये राज्य हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो इस तरह से साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो भारत में सूर्योदय सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में होता है और सबसे बाद में सूर्योदय आपका गुजरात में होता है। तो भारत का देशांतरीय जो विस्तार है वह 30 डिग्री का है। 30 डिग्री यहाँ से यहाँ तक के बीच में 30 डिग्री देशांतर का अंतर होता है, 30 डिग्री देशांतर का विस्तार है। और एक डिग्री is equal to चार मिनट होता है, तो 30 डिग्री is equal to चार गुने तीस, वन ट्वेंटी मिनट मीन्स दो घंटे। तो इसलिए यहाँ के और यहाँ के समय में दो घंटे का अंतर होता है। दोस्तों, यहाँ पर एक और चीज़ है कि भारत में सबसे पहले सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश में और सबसे अंत में गुजरात में। तो अगर अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय चार बजे सुबह, चार बजे सुबह होता है, चार बजे सुबह होता है तो गुजरात में सूर्योदय जो होगा छः बजे होगा। अगर यहाँ पाँच बजे होता है तो यहाँ सात बजे होगा। तो इससे होता क्या है कि पूर्वोत्तर के क्षेत्रों में व्यक्तियों को ऑफिस जाने के लिए विशेष टाइम मिल जाता है। जैसे भारत में सामान्यतः जो ऑफिस खुलने का समय है सुबह के चार बजे, सुबह के दस बजे से शाम के चार बजे तक। तो यहाँ तो अगर चार बजे सूर्योदय हुआ और दस बजे, दस बजे ऑफिस खुलता है तो इसके बीच में छः घंटा, छः घंटा का टाइम मिलता है यहाँ के लोगों को। लेकिन अगर हम गुजरात पर विचार करें तो गुजरात में सूर्योदय कब होगा? तो छः बजे सुबह होगा, छः बजे सुबह होगा और यहाँ पर भी ऑफिस दस बजे खुलेगा तो चार घंटा का टाइम मिलेगा व्यक्तियों को दस बजे से पहले। दोनों के बीच में चार घंटा होगा। मीन्स यहाँ पर ऑफिस जाने के लिए सुबह में समय कम और इधर सुबह में समय अधिक। इसी प्रकार सबसे पहले सूर्यास्त अरुणाचल प्रदेश में होगा और सबसे अंतिम में सूर्यास्त गुजरात में होगा भारत में। तो मान लीजिए कि यहाँ पर सूर्यास्त पाँच बजे होता है तो इधर की स्थिति में सात बजे सूर्यास्त होगा। इस स्थिति में यहाँ पर शाम में व्यक्तियों को समय कम मिलता है और इधर के व्यक्ति को शाम में समय अधिक मिलता है। शाम में समय अधिक मिलता है क्योंकि ऑफिस चार बजे क्लोज हो जाता है और सात बजे सूर्यास्त होता है। इधर भी ऑफिस चार बजे क्लोज हो जाता है और पाँच बजे सूर्यास्त होता है। इस स्थिति में जो पूर्वोत्तर के राज्य हैं उन राज्यों में शाम में ऊर्जा संसाधन की अधिक आवश्यकता होता है, क्योंकि जो भी ऑफिस है या यहाँ भी व्यक्ति किसी भी तरह के कार्य करते हैं वहाँ लाइट की आवश्यकता होती है और ऊर्जा के खपत अधिक होता है। इसलिए भारत में एक और समय जोन का मांग किया जा रहा है, टाइम जोन का मांग किया जा रहा है जो आपका असम से होकर गुजरेगा, असम से यह टाइम जोन होकर गुजरेगा। तो आने वाला समय में भारत में दो समय जोन होंगे, टाइम जोन होंगे, लेकिन वर्तमान समय में दूसरा टाइम जोन नहीं बनाया जा रहा है। इसके पीछे मेन कारण यह है कि भारत में अशिक्षा अधिक है। ऐसे स्थिति में सामान्य नागरिकों को बहुत अधिक समस्या उत्पन्न होगा। जब दो, दो टाइम जोन बनाया जाएगा तो सभी व्यक्तियों को टाइम जोन में अंतर के अनुसार घड़ी के सुई को बढ़ाना पड़ेगा, अपने घड़ी को मिलाना पड़ेगा, ऑफिस के कार्यकाल को बदलना पड़ेगा। तो इस कारण से, इस कारण से अभी दो समय जोन, दो टाइम जोन नहीं बनाया जा रहा है। दोस्तों, विश्व में ऐसे अनेकों देश हैं जहां पर एक से अधिक टाइम जोन है। वर्तमान में सबसे अधिक टाइम जोन फ्रांस में है। फ्रांस में 12 टाइम जोन है और रूस में 11 टाइम जोन है। अमेरिका, कनाडा, चीन जैसे देशों में भी एक से अधिक टाइम जोन है। तो दोस्तों, इस तरह से वर्तमान में भारत में एक समय जोन है जो आपको साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा से निर्धारित किया जाता है। आने वाले समय में भारत में दो समय टाइम जोन होगा। दोस्तों, अब थोड़ा हम लोग कर्क रेखा के बारे में बात करते हैं। तो कर्क रेखा क्या है? कर्क रेखा, कर्क रेखा तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को, अक्षांश रेखा को कर्क रेखा कहते हैं। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को कर्क रेखा कहते हैं, जो भारत के बीचों बीच होकर गुजरती है। यह भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वे राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इस तरह से कर्क रेखा भारत को लगभग दो भागों में बांटती है। दोस्तों, अगर भारत के उत्तर से दक्षिण की लंबाई देखते हैं, नॉर्थ, नॉर्थ टू साउथ, तो ये आपका बत्तीस सौ तैतीस किलोमीटर है। मीन्स आपका यहाँ इंदिरा कॉल से एक कन्याकुमारी तक बत्तीस सौ तैतीस किलोमीटर है, जबकि east to west, east to ईस्ट टू वेस्ट 2933 किलोमीटर है। 2933 मीन्स यहाँ इस तरफ गौहर मोती और इस तरफ किबिथू, तो इसके बीच में 2933 और यहाँ से यहाँ तक ये 3214। दोस्तों, अगर हम लोग भारत के उत्तरी बिंदु, तो भारत के उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल, तो इंदिरा कॉल कहाँ? तो इंदिरा कॉल लद्दाख में। भारत की दक्षिणी बिंदु तो इंदिरा पॉइंट कहाँ? आपका ग्रेट निकोबार में, अंडमान निकोबार के अंतर्गत ग्रेट निकोबार है, तो उस ग्रेट निकोबार में। भारत के पश्चिमी बिंदु, तो पश्चिमी बिंदु गौहर मोती या गौहर माला, गौहर मोती या गौहर माला, गौहर मोती ये आपका कहाँ? तो गुजरात में, गुजरात में स्थित है। आपका भारत का पूर्वी बिंदु, तो भारत का पूर्वी बिंदु कहाँ? तो अरुणाचल प्रदेश में किबिथू, किबिथू। अब किबिथू के आई बी यू टी एच यू, Kibithu, तो किबिथू आपका कहाँ है? तो अरुणाचल प्रदेश में। तो इस तरह से उत्तरी बिंदु, दक्षिणी बिंदु, मुख्य भारत का पश्चिमी बिंदु, पूर्वी बिंदु, संपूर्ण भारत का दक्षिणी बिंदु। दोस्तों, भारत के दक्षिण में श्रीलंका है, भारत के दक्षिण में श्रीलंका है और भारत और श्रीलंका को पाक जल डमरू मध्य, पाक जल डमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी, पाक जल डमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी।